राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को तहे दिल से नमस्कार करती हूँ। आज मैं आपको सावन मास में सुनी जाने वाली प्रमुख कहानियाँ सुनाने जा रही हूँ। आपको एक ही जगह पर सावन मास की सभी कहानियाँ सुनने को मिलेगी। आइए सबसे पहले हम गणेश जी की कहानी सुनते हैं। एक बार एक राजा के दो रानियाँ थीं। बड़ी रानी के दो पुत्र थे, लेकिन छोटी रानी के कोई संतान नहीं थी। बड़ी रानी बड़ी ही कुटिल, गुस्सेल और घमंडी स्वभाव वाली थी, जबकि छोटी रानी बड़ी ही दयालु, धार्मिक, सभी की मदद करने वाले स्वभाव की थी। छोटी रानी गणेश भगवान की परम भक्त थी। वह हर बुधवार का व्रत करती थी और रोज गणेश जी का पूजन किया करती थी और पूरे दिन गजानन जी गजानन जी के नाम की माला जपती रहती थी। राजा का समय तय होता था। वह एक दिन बड़ी रानी के पास जाता था तो दूसरे दिन छोटी रानी के पास जाता था। लेकिन बड़ी रानी इतनी चालाक थी कि जब भी छोटी रानी के पास जाने का समय राजा का होता था तो बड़ी रानी किसी न किसी बहाने से राजा को खुद के पास ही रोक लेती थी। इस प्रकार समय गुजर रहा था। तब एक बार राजा शहर जा रहे थे। उन्होंने बड़ी रानी से पूछा कि तुम्हें शहर से जो कुछ भी मंगवाना हो वह बता देना। तब बड़ी रानी ने एक बहुत बड़े सामान की लिस्ट बना करके राजा को दे दी। उसके बाद राजा ने छोटी रानी से पूछा, लेकिन छोटी रानी ने मना कर दिया। बोली कि महाराज, मेरे पास सब कुछ है, मुझे कुछ नहीं चाहिए। और फिर वापस गजानन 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 जी करने लगी। उस समय राजा के साथ मंत्री भी खड़ा था। तब वह मंत्री राजा से बोला कि महाराज, छोटी रानी कभी भी अपने लिए कुछ नहीं मंगवाती है। अगर आप बोलें तो हम इनके लिए शहर से पीतल के गणेश जी की मूर्ति लेकर आएं। तब राजा ने कहा कि मंत्री जी, आपने बिल्कुल सही कहा, मुझे याद नहीं रहता, लेकिन आप इस बात को याद रखना। इस तरह राजा उसी मंत्री के साथ शहर में चला गया। शहर में सभी काम करने के बाद राजा ने बड़ी रानी ने जो सामान मंगवाया था वह सारा सामान बाजार से खरीद लिया, लेकिन छोटी रानी के लिए गणेश जी की मूर्ति लेना भूल गए। जब वे आधे रास्ते में आए तो मंत्री को गणेश जी की मूर्ति लेने वाली बात याद आई। मंत्री ने राजा से कहा कि महाराज जी, मुझे माफ़ करना, हमने तो छोटी रानी के लिए गणेश जी की मूर्ति ही नहीं ली है।
तब राजा ने कहा कि अब हमें क्या करना चाहिए। तभी अचानक सड़क के एक दूसरी तरफ उन्हें एक मूर्ति बेचने वाला दिखाई दिया, जिसके पास सभी देवी देवताओं के भगवान की मूर्तियां थीं। तब राजा और मंत्री की नज़र उस मूर्ति बेचने वाले पर पड़ी तो राजा ने मंत्री को भेजकर अच्छी सी पीतल की गणेश जी की मूर्ति मंगवा ली। इस तरह राजा सामान लेकर महल में आए। राजा ने बड़ी रानी को सारा सामान दिया और छोटी रानी को गणेश जी की पीतल की प्रतिमा दी। छोटी रानी गणेश जी की प्रतिमा देखकर बहुत खुश हुई। उसने गणेश जी की प्रतिमा अपने कमरे में आले के अंदर रख दी और रोज पूजा पाठ करने लगी। इस प्रकार समय बीतने लगा। कैसे तीन महीने निकल गए किसी को पता ही नहीं चला। तीन महीने होते ही महल में अनेक शुभ समाचार आने लगे। जब से गणेश जी की प्रतिमा महल में आई तभी से महल में शुभ समाचार आने शुरू हो गए। राजा का पड़ोसी राजा से कई बरसों से युद्ध चल रहा था, तो वहां से खबर आई कि पड़ोसी राजा हार गया है। उसके बाद राजा के राज्य में कई बरसों से अकाल पड़ा हुआ था। तभी अचानक काले मेघ घिर आए और मूसलाधार बारिश होने लगी, जिससे नदी, तालाब, कुएं, बावड़ी सभी जल से लबालब भर गए। सभी बाग बगीचों में फल उगाए और फलों से पेड़ लथपथ हो गए और फसल भी बहुत अच्छी हुई। उसके बाद राजा को छोटी रानी ने शुभ समाचार दिया कि हे महाराज, आप पिता बनने वाले हैं। अब तो जैसे राजा को पूरा विश्वास हो गया कि यह सब कुछ तो गणेश जी की मूर्ति के आने के बाद ही हुआ है। मंत्री ने भी राजा से कहा कि महाराज, आपका सोचना बिल्कुल सही है। जब से महल में गणेश जी की प्रतिमा आई है, एक के बाद एक शुभ समाचार मिल रहे हैं। यह सारा चमत्कार भगवान गणेश जी की कृपा से ही हुआ है। जब बड़ी रानी को यह पता चला तो उसे तो कांटो तो खून नहीं जैसी हालत हो गई। एक दिन उसने अपनी दासियों से कहा कि तुम छोटी रानी के महल में जाओ और गणेश जी की प्रतिमा को महल के कुएं में डाल दो, न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी। तब चार दासियां छोटी रानी के महल में गई। दो दासियां छोटी रानी से बातें करने लगी तो दो दासियों ने गणेश जी की मूर्ति को खोज लिया और मूर्ति को अपने साड़ी के पल्ले में छुपाकर बाहर ले गई और महल के कुएं में ले जाकर गिरा दिया। रातों रात उस कुएं में एक सोने का फूल वाला पेड़ उग आया। सुबह सभी ने उस सोने के फूल वाले पेड़ को देखा तो हर कोई उस फूल को लेना चाहता था, लेकिन जो भी फूल लेने के लिए कुएं के पास जाता वह फूल का पेड़ बहुत ऊपर चला जाता। सभी दरबारी, मंत्री, नौकर, चाकर, दासियां, राजा सभी लेने के लिए पहुंचे। उसके बाद बड़ी रानी भी वह फूल लेने के लिए गई, लेकिन वह सोने का फूल वाला पेड़ बहुत ऊपर चला गया। तब एक मंत्री ने राजा से कहा कि महाराज, यह फूल किसी के भी हाथ में नहीं आ रहा है, हमें छोटी रानी को भी बुलवाना चाहिए, शायद यह फूल उनके पास आ जाए। तब राजा ने दासी को भेजकर छोटी रानी को महल से बुलवाया। छोटी रानी कुएं के पास आई। उसने आते ही कुएं के पास अपनी झोली फैला दी तो अद्भुत आश्चर्यजनक चमत्कार हुआ। वह सोने का फूल खुद टूटकर छोटी रानी की झोली में आकर गिर गया और वह सोने के गणेश जी की मूर्ति में बदल गया। यह मूर्ति हूबहू वैसी ही लग रही थी जैसे राजा शहर से लेकर आए थे, लेकिन राजा तो पीतल की मूर्ति लाए थे और वह सोने की थी। राजा को, मंत्री को बड़ा आश्चर्य हुआ। राजा ने छोटी रानी से पूछा कि यह क्या बात है, यह मूर्ति मैं शहर से लेकर आया था तब यह पीतल की थी, अब यह सोने में कैसे बदल गई और यह कुएं में कैसे आई। वहां खड़ी बड़ी रानी और उसकी चार दासियां डर गई और उनके हाथ पैर कांपने लगे। तभी वहां आकाशवाणी हुई। आकाशवाणी में गणेश भगवान ने कहा कि हे राजन, यह बात तुम अपनी बड़ी रानी और उसकी चार दासियों से पूछो। राजा ने बड़ी रानी और उसकी चार दासियों से पूछा, लेकिन वे कुछ नहीं बोली। नीचे गर्दन करके आंखें झुकाकर हाथ जोड़ करके खड़ी हो गई। फिर से आकाशवाणी हुई और गणेश भगवान बोले कि हे राजन, आप सब कुएं के जल में झांक कर देखो, सब पता चल जाएगा। तब राजा, मंत्री, दरबारी सभी कुएं के पानी में झांक कर देखने लगे तो वहां पूरा घटनाक्रम जो बड़ी रानी ने दासियों से कहा था, फिर दासियां छोटी रानी के महल में गई, मूर्ति चोरी करी और उसे लाकर कुएं में डाली। यह पूरा दृश्य कुएं के पानी में सभी ने देखा। राजा ने उसी समय बड़ी रानी और चारों दासियों को पुरानी हवेली में जाने का आदेश दे दिया। उसके बाद राजा अपनी छोटी रानी को लेकर महल में खुशी खुशी चला गया। उसके बाद राजा ने राज्य में बहुत सुंदर गणेश जी का विशाल मंदिर बनवाया। साथ ही महल में भी गणेश जी का एक मंदिर बनवाया और उस मंदिर में वही सोने की मूर्ति स्थापित की गई। पूरे राज्य में राजा ने ये ढिंडोरा पिटवा दिया, सभी लोग भगवान गणेश जी की पूजा करें, हर बुधवार का व्रत करें, इससे घर में सुख शांति धन समृद्धि सब मिलता है। जो जिस कामना से गणेश जी का व्रत और पूजा करता है उसकी वही मनोकामना गणेश भगवान पूरी कर देते हैं। उसके बाद जब भी बुधवार का व्रत आता तो छोटी रानी के साथ राजा भी हर बुधवार को गणेश जी का व्रत करने लगे, पूजन करने लगे। नवे महीने में छोटी रानी को एक बहुत सुंदर पुत्र पैदा हुआ। वे सभी इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर वैकुंठ को प्राप्त हुए।
जय हो गजानन महाराज की जय। अमावस्या की कहानी। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में दो देवरानी जेठानी रहती थी। जेठानी बहुत अमीर थी जबकि देवरानी बहुत गरीब थी। देवरानी अपने जेठ के घर झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े करती थी। बदले में जेठानी उसे ठंडा बासी रात का खाना देती और पुराने कपड़े देती थी। उसी से देवरानी अपने दोनों बच्चों और बीमार पति को खिलाती थी। उसी से उसका गुजर बसर चलता था। तब एक दिन की बात है, जेठानी ने अमावस्या को खीर पूड़ी सब्जी हलवा अपनी देवरानी से बनवाया। देवरानी ने बहुत स्वादिष्ट भोजन बनाया। थोड़ी ही देर में जेठानी के मायके वाले आए, सभी ने भोजन खाया। तब देवरानी का भी मन हुआ कि मैं भी अमावस्या को हलवा पूड़ी बनाकर पितरों को भोग लगाऊं। सुबह से वह भूखी प्यासी थी। जब दोपहर में वह घर जाने लगी तो जेठानी ने उसे रात्रि की ठंडी बासी रोटी, चावल और दाल देने लगी। तो देवरानी ने कहा कि भाभी जी, आज आप मुझे ठंडा बासी भोजन की बजाय आटा, तेल, घी, गुड़ दे दीजिए। मैं भी हलवा पूड़ी बनाना चाहती हूँ और पितरों के निमित्त भोग लगाना चाहती हूँ। ऐसा सुनते ही जेठानी को क्रोध आ गया और वह बोली कि अगर तुझे लेना है तो ये ठंडा भोजन ले ले, मेरे पास तुझे देने के लिए आटा, तेल, घी, गुड़ नहीं है। बेचारी देवरानी खाली हाथ ही घर आ गई। घर आई तो उसने देखा कि उसके बच्चे और उसका पति भूख से तड़प रहे थे। तब वह अपने घर के रसोई में गई तो उसने देखा वहाँ कुछ नहीं था, केवल एक डिब्बे में थोड़ा सा गुड़ पड़ा हुआ था। छोटी बहू ने अंगीरा जलाया और उसके ऊपर गुड़ का भोग लगा दिया और पितरों के निमित्त जलांजलि दे दी और पितरों को हाथ जोड़कर बोली कि हे पितर देवता, मेरे घर में भी बरकत दीजिए, मेरा घर भी अनधन के भंडार से भर दीजिए। फिर उसके बाद उसने गुड़ का पानी अपने बच्चों और पति को पिलाया ताकि उनकी भूख मिट सके। थोड़ी देर बाद दोपहर में पितर पृथ्वी पर आए। पहले वे बड़े पुत्र के घर गए। वहां बड़ी बहू अपने मायके वालों को खिलाने पिलाने में व्यस्त हो रही थी। उसने तो पितरों के निमित्त भोग भी नहीं लगाया। पितर वहां से भूखे ही छोटे पुत्र के घर पहुंचे तो वहां छोटा पुत्र बीमार पड़ा था तथा दोनों पोते भूख से तड़प रहे थे। छोटी बहू ने अंगीरे पर गुड़ का भोग लगाया था तो पितर गुड़ के प्रसाद को चखकर जल पीकर तृप्त हो गए और छोटे पुत्र को ढेरों आशीर्वाद देकर वापस अपने लोक में चले गए। जाते जाते उनका घर अन्न के भंडार से भर गए। थोड़ी देर बाद बच्चों ने और उसके पति ने खाना मांगा तो छोटी बहू ने उन्हें पूरी बात बताई। तब उसने शाम को वापस गुड़ का पानी अपने बच्चों को और पति को पिलाया और खुद भूखी ही सो गई।
जब सुबह वह सोकर उठी तो उसने देखा कि उसका घर अन्न धन के भंडार से भरा था। जगह जगह अन्न के ढेर पड़े थे। उनका घर सुंदर मकान में बदल चुका था। धन बटोरते बटोरते देवरानी को दोपहर हो गई तो वह जेठानी के घर झाड़ू पोछा बर्तन रोटी बनाने के लिए नहीं गई। तब जेठानी ने अपने बच्चों को चाची के पास काम पर बुलाने के लिए भेजा। जब बच्चे चाची के घर आए तो उन्होंने देखा कि चाची तो पूरी सोने में मंडी हुई थी और रेशमी कीमती साड़ी पहने हुए थी। घर में अन्न धन के भंडार भरे थे और घर सुंदर महल जैसा हो रखा था। ऐसा देखते ही बच्चे उसी पल भागकर अपनी माँ के पास आए और बोले कि माँ, चाची तो हमसे भी ज़्यादा अमीर हो गई है। उनका घर तो बहुत सुंदर महल नुमा हो गया है। घर में अन्न धन के भंडार भरे हैं। अब चाची हमारे यहाँ झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े करने नहीं आएगी। जिठानी ने बच्चों की आधी बात सुनी, आधी नहीं सुनी और वह उसी समय बिना चप्पलों के ही देवरानी के घर पहुंच गई और पूछने लगी कि एक ही रात में तेरा घर अन्न धन से कैसे भर गया। तो देवरानी बड़ी ही भोली थी, उसने पूरी बात जिठानी को बताई कि भाभी जी, कल सावन मास की अमावस्या थी, मैंने व्रत किया और पितरों के निमित्त गुड़ का भोग लगाया और जलांजलि दी। यह पितरों के आशीर्वाद का ही फल है कि आज हमारा घर अन्न धन के भंडार से भर गया है। साथ ही आपके देवर भी स्वस्थ हो गए हैं। ऐसा सुनते ही वह गुस्से में दनदनाती वापस अपने घर आई और अपने पति से बोली कि हर साल अमावस्या पर हलवा पूड़ी खीर मैं बनाती हूँ और पितर आपके छोटे भाई के ऊपर टूटे हैं। तब उसके पति ने कहा कि भगवान, तू भोजन अवश्य बनाती है, लेकिन तू कभी पितरों के निमित्त भोग नहीं लगाती। पूरा खाना तू अपने मायके वालों को पहले ही खिलाकर झूठा कर देती है, इसीलिए पितर हमसे नाराज हैं। अगर तू भी छोटी बहू की तरह अमावस्या का व्रत करे, पूजन करे और पहले भोग बनाते ही पितरों के निमित्त भोग लगाएगी तो पितर हम पर भी प्रसन्न होंगे। ऐसा सुनते ही जिठानी को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसे सद्बुद्धि प्राप्त हुई। जब दोबारा अमावस्या आई तो देवरानी ने बर्फी, पूड़ी, सब्जी हलवाई से बनवाई और जेठ जिठानी और बच्चों को भोजन खाने के लिए बुलाया। साथ ही पांच पंडितों को सपत्नीक भोजन करने के लिए बुलाया। पहले दोनों भाइयों ने पितरों के निमित्त बर्फी का भोग अंगीरे पर लगाया और फिर जलांजलि दी और फिर ढोक लगाया। उसके बाद गाय, कौवे और कुत्ते को पूड़ी और बर्फी खिलाई। उसके बाद पंडितों को सपत्नीक भोजन खिलाया और दान दक्षिणा दी। उसके बाद देवरानी और देवर ने जेठ जिठानी और बच्चों को चांदी की थाली में भोजन परोसा। यह देखकर पितर बहुत खुश हुए। उन्होंने अपने दोनों बेटा बहुओं और पोतों को ढेरों शुभ आशीष दिए, जिससे वे सभी सुखी हो गए और इस जीवन के सभी सुखों को भोग कर मरने के बाद वैकुंठ को प्राप्त हुए।
अमावस्या की कहानी। एक बार एक लकड़हारा था। वह लकड़हारा जंगल में लकड़ियां काटता और शहर में बेचता था। उसी से उसका घर खर्च चलता था, लेकिन वह इतना नहीं कमा पाता था कि दोनों समय भर पेट भोजन खा सके। उसकी पत्नी गर्भवती थी। उसकी पत्नी हर शनिवार को बड़ पीपल और आंकड़े के पेड़ को सींचती थी और पूजा करती थी। एक दिन उसकी पत्नी ने अपने पति से कहा कि आप ज़्यादा लकड़ियां काटकर शहर में बेचा करें, अभी तो हम दोनों हैं, लेकिन कल को जब हमारे बच्चा होगा, हमारा परिवार बड़ा होगा तो हम कैसे अपना गुजारा करेंगे। उनकी एक पड़ोसन थी, वह बहुत अमीर थी। वह आए दिन लकड़हारे की पत्नी को ताने दिया करती थी। एक दिन लकड़हारे ने भी उन तानों को सुन लिया तो वह भी बहुत दुखी हुआ। उसने मन ही मन निश्चय कर लिया कि मैं अब ज़्यादा लकड़ियाँ काटा करूँगा ताकि गरीबी दूर हो सके। तब उसने अपनी पत्नी से कहा कि भगवान, कल से मैं ज़्यादा लकड़ियाँ काट कर शहर में बेचूंगा, तुम मुझे चार रोटियाँ बना कर के दे देना। दूसरे दिन पत्नी ने अपने पति को चार रोटियां बना कर के कपड़े में बांध कर दे दी। लकड़हारा जंगल में लकड़ी काटने के लिए गया। जंगल में ज़्यादा पेड़ ही नहीं बचे थे। लकड़हारा सोच में पड़ गया कि अब क्या करूं, जंगल में तो कोई बड़ा पेड़ ही दिखाई नहीं दिया। तभी उसकी नज़र बड़ पीपल के ऊपर पड़ी। उस दिन शनिवार था। उस पेड़ को काटने की जैसे ही वह सोचने लगा, जैसे ही वह पेड़ के ऊपर आरी चलाने लगा, तभी वहां एक आवाज़ आई। लकड़हारा डर गया। उसने इधर उधर झांक कर देखा, लेकिन उसे कोई दिखाई नहीं दिया। वह फिर से पेड़ को काटने के लिए आरी चलाने लगा। तभी पेड़ में से आवाज आई कि अरे भाई, ठहरो ठहरो, मुझे क्यों काटते हो? मैं तो बड़ पीपल देवता हूँ। तब लकड़हारा हाथ जोड़कर खड़ा हो गया और वह बोला कि हे बड़ पीपल देवता, मुझे माफ़ कर दो, मैं बड़ा ही मजबूर हूँ। जंगल में कोई पेड़ ही नहीं बचा, मेरी पत्नी गर्भवती है, मैं उसे भर पेट भोजन ही नहीं खिला पाता। तब पेड़ बोला कि तुम हमें मत काटो, बदले में तुम जो भी चाहोगे वह हम देंगे। तब लकड़हारे ने बड़ पीपल देवता से घर के लिए राशन मांगा तो वहाँ राशन आ गया। दाल, तेल, चीनी, नमक, घी, गुड़ सभी सामान आ गए। लकड़हारा बहुत खुश हुआ। अब वह बड़ पीपल देवता को नमस्कार करके शुक्रिया बोलकर घर आ गया। लकड़हारे की पत्नी ने इतना राशन पहली बार देखा था तो वह बोली कि इतना सारा सामान कहाँ से लाए। लकड़हारे ने कहा कि मैंने आज से ज़्यादा लकड़ियाँ काटी है और शहर में बेची है। अब मैं रोज़ ऐसे ही करूँगा ताकि घर में कभी रुपए पैसे की और राशन की कमी ना आए। तब लकड़हारे ने अपनी पत्नी से कहा कि भगवान, जब तुम रोज खाना बनाओ तो पहले चार रोटी गुड़ और पानी का लोटा अलग रख देना, उसके बाद ही तुम भोजन झूठा करना। मैं वह भोजन जंगल में बड़ पीपल को चढ़ा कर आऊँगा। उसकी पत्नी ने सुना तो उसे बहुत खुशी हुई। अब वह रोज खाना बनाने से पहले एक थाली में भोग निकालती और अपने पति को देती। उसका पति ले जाकर बड़ पीपल को चढ़ाता और फिर पानी पिलाता। इस तरह उनके दिन आराम से कटने लगे। अब जब भी लकड़हारे को किसी चीज की जरूरत होती तो वह बड़ पीपल से मांग कर लाता। उधर उसकी पत्नी भी हर शनिवार और अमावस्या को बड़ पीपल की पूजा करने लगी। नवे महीने में लकड़हारे की पत्नी को एक सुंदर पुत्र पैदा हुआ। भोजन के सभी सामान लकड़हारा बड़ पीपल देवता से मांग कर ले आया। तब जलवा पूजन और नामकरण संस्कार धूमधाम से किया। सभी पड़ोसियों को, नाते रिश्तेदारों को भोजन पर बुलाया। जब उसकी अमीर पड़ोसन उनके यहाँ भोजन करने आई तो वह उनके घर के ठाट बाट देखकर दंग रह गई। वह मनी मन सोचने लगी कि कभी इनके घर में एक समय भोजन ही नहीं बनता था, आज इनके इतने ठाट बाट कैसे हो गए, मुझे पता लगाना पड़ेगा। तब एक दिन जब लकड़हारा रोज की तरह भोजन की सामग्री लेकर जंगल में बड़पीपल देवता के पास पहुंचा तो उसके पीछे पीछे पड़ोसन भी चोरी छुपे चली गई। लकड़हारे ने भोजन की थाली बड़पीपल देवता के पास में रखा। भोजन की थाली रखते ही भोजन गायब हो गया। लकड़हारे ने बड़पीपल को जल से सींचा और ढोक लगाया और घर आ गई। जब पड़ोसन ने यह देखा तो उसे बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने पहली बार किसी पेड़ को भोजन खाते हुए देखा था। जब लकड़हारा भोजन कराकर चला गया तो पड़ोसन भी बड़पीपल देवता के पास गई और बोली कि अरे पेड़, तूने लकड़हारे को इतना धन दिया, चल मुझे भी धन दे। तब पेड़ ने उसे एक पोटली दी। पड़ोसन ने खोल कर देखी तो उसमें कुछ चांदी के सिक्के पड़े थे। पड़ोसन नाराज होते हुए बोली कि तुम लकड़हारे को तो इतना देते हो और मुझे चंद चांदी के सिक्के दिए, मुझे और चाहिए। तभी उस पेड़ में से एक सर्प प्रकट हुआ और वह पड़ोसन को डसने के लिए उसके पीछे पड़ गया। पड़ोसन अपनी जान बचाकर इधर उधर भागने लगी। तब पड़ोसन बड़पीपल देवता से बोली कि अरे पेड़, लकड़हारे को तो तूने इतना धन दिया और मुझे मारने के लिए तू सर्प भेजता है। तब बड़पीपल देवता बोले कि अरे मूर्ख लालची औरत, तू तो ध्याई हुई है, तेरे पास सब कुछ है, किसी चीज की कोई कमी भी नहीं है। लेकिन वह लकड़हारा गरीब मजदूर इंसान है। उसकी पत्नी हर शनिवार और अमावस्या को हमारी पूजा करती है, जल से सींचती है, उसका पति रोज हमें भोग लगाता है।
तभी पड़ोसन को यह सुनते ही और गुस्सा आया और उसने एक पत्थर उठाया और बड़ पीपल के ऊपर फेंक कर मारा, लेकिन वह पत्थर वापस पड़ोसन के सिर पर आकर लगा। वह लहू लुहान हो गई। पड़ोसन को अपनी गलती महसूस हुई और उसने बड़ पीपल देवता से माफ़ी मांगी। हे बड़ पीपल देवता, जैसे आप उस लकड़हारे और उसकी पत्नी पर खुश हुए वैसे सबके ऊपर होना। कहानी कहने वाले, सुनने वाले और हुक्कारा भरने वाले। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। सावन मास के स्नान की कहानी। एक राजा के दो रानियां थी। बड़ी रानी बड़ी ही धार्मिक प्रवृत्ति की थी। वह सभी तरह के व्रत, उपवास, दान पुण्य किया करती थी, जबकि छोटी रानी बहुत सुंदर थी और धार्मिक नहीं थी, किसी प्रकार का कोई व्रत भी नहीं करती थी, लेकिन वह राजा को अति प्रिय थी। छोटी रानी को दो पुत्र थे, लेकिन बड़ी रानी को कोई औलाद नहीं थी। दोनों रानियां अलग-अलग महल में रहती थी। एक बार जब सावन का महीना आया तो बड़ी रानी ने सावन स्नान और व्रत करने का संकल्प लिया। तब बड़ी रानी को सावन मास की कहानियां और सावन मास के महात्म्य को सुनाने के लिए राज दरबार की पुरोहित की पत्नी आने लगी। इस तरह सावन के सात आठ दिन निकल गए। एक दिन छोटी रानी ने बड़ी रानी के महल में पुरोहितानी को जाते और आते देखा तो उसने दासी को भेजकर पुरोहितानी को अपने महल में बुलवाया। छोटी रानी ने पुरोहितानी से पूछा कि अरे ब्राह्मणी, तू बड़ी रानी के महल में क्या करने जाती है? सच सच बताना, नहीं तो मैं राजा से कहकर तुझे और तेरे पति को नगर से धक्के मार कर निकलवा दूंगी। तब पुरोहितानी डर गई और सहमी सहमी बोली कि छोटी रानी जी, मैं बड़ी रानी को सावन मास की कहानियाँ महात्म्य में सुनाने जाती हूँ, क्योंकि बड़ी रानी सावन मास के स्नान और व्रत कर रही है। छोटी रानी ने पूछा कि सावन मास का स्नान और व्रत करने से क्या होता है, क्या फल मिलता है? तब पुरोहितानी छोटी रानी से बोली कि सावन मास का स्नान और व्रत करने का बहुत अक्षय फल मिलता है। जिस कामना से यह व्रत किया जाता है उसकी वही मनोकामना पूरी हो जाती है। सुहागिनों का सुहाग अखंड होता है, निसंतानों को संतान सुख प्राप्त होता है, रोगी को कंचन जैसी काया मिलती है, कुंवारों के ब्याह होते हैं, नौकरी चाहने वाले को नौकरी मिलती है, धन यश सुख समृद्धि सभी मिलते हैं। महादेव जी की उनके ऊपर कृपा बरसती है। छोटी रानी ने पुरोहितानी को कहा कि अब तू यहाँ से जा। पुरोहितानी के जाने के बाद छोटी रानी क्रोधित होकर कोप भवन में जाकर बैठ गई। थोड़ी देर के बाद राजा छोटी रानी के महल में पहुंचे। छोटी रानी को कोप भवन में बैठे देखा तो उन्होंने दासी और बांदियों से बुला करके पूछा कि आज छोटी रानी किस बात से नाराज हैं और क्यों कोप भवन में बैठी हैं। तब दासियों ने राजा को पूरी बात बताई। तब राजा छोटी रानी के पास गए और बोले कि हे रानी, तुम क्यों उदास और दुखी बैठी हो? तुम्हें किस बात की चिंता है? मुझे कहो, मैं तुम्हारी वही मनोकामना पूरी करूंगा।
तब छोटी रानी ने राजा से कहा कि महाराज, बड़ी रानी के पास जितने भी जेवर, सोने, चांदी, सिक्के, मोहरे हैं वे सब आप मांग लीजिए, मुझे वही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। राजा ने छोटी रानी को बहुत समझाया कि वो गहने, सोने, चांदी उसी के पीहर वालों ने उसे दिए थे, उस पर मेरा कोई अधिकार नहीं है। लेकिन छोटी रानी जिद पर अड़ गई। फिर राजा ने दासी को भेजकर बड़ी रानी से सारे जेवर, सोने चांदी के सिक्के मंगवा लिए। बड़ी रानी ने सारे जेवर, सोने चांदी के सिक्के एक संदूक में रखकर राजा के पास भिजवा दिए। दूसरे दिन बड़ी रानी सोच में पड़ गई कि सावन मास की कथा, kahaniyan और महात्म्य सुनने के बाद पुरोहितानी को मैं दक्षिणा में क्या दूंगी। तब रोज की तरह बड़ी रानी ने तारों की छांव में सावन मास का स्नान किया और तुलसी जी को जल सींचा और दीपक अगरबत्ती करी। जब वह तुलसी जी की परिक्रमा कर रही थी तो वहां बड़ी रानी को एक आकाशवाणी सुनाई दी। तुलसी माता ने बड़ी रानी से कहा कि पुत्री, तू सोच मत कर, मैं तुलसी बोल रही हूँ। तू कथा kahaniyan और सावन मास का महात्म्य सुनने के बाद रोज एक तुलसी का पत्ता तोड़कर पुरोहितानी को दक्षिणा में दे देना, तेरी सभी मनोकामनाएं मैं पूरी कर दूंगी। उस दिन से बड़ी रानी रोज सावन स्नान और व्रत की कथा kahaniyan सुनने के बाद पुरोहितानी को एक तुलसी का पत्ता तोड़ कर देने लगी। पुरोहितानी को तुलसी का पत्ता दक्षिणा में लेना अच्छा नहीं लगा। वह उस तुलसी के पत्ते को खुद की रसोई घर के एक कोने में रख देती थी। इस तरह कई दिन बीत गए। उधर राजा के राजकोष में सारा धन खत्म हो गया। प्रजा भूखों मरने लगी। राजा छोटी रानी के पास भी धन खत्म हो गया। उधर राजपुरोहित ने खुद के रसोई में देखा तो सोने चांदी की मोहरों का ढेर लगा हुआ था। राजपुरोहित ने अपनी पत्नी से सोने चांदी के विषय में पूछा कि इतने सारे सिक्के कौन लाया और कहाँ से आए? तब पुरोहितानी ने पूरी सच्चाई बताई। राजपुरोहित ने सभी सोने चांदी सिक्के एक पोटली में बांधे और अपनी पत्नी के साथ राजा के पास गए। राजा को पूरी बात बताई। तब पुरोहित दंपति और राजा रानी बड़ी रानी के महल में गए। बड़ी रानी ने सबसे आने का कारण पूछा। राजा ने बड़ी रानी से पूछा कि हे रानी, क्या तुम जादूगरनी हो या कोई टोने टोटके जानती हो? तुम्हारे पास इतना सारा धन कहाँ से आया? तुलसी के पत्ते सोने चांदी के मोहरों में कैसे बदल गए? मेरा राजकोष कैसे खाली हो गया? मेरा सारा धन कहाँ गायब हो गया? तब बड़ी रानी उन सबको लेकर तुलसी क्यारे के पास गई। पुरोहित दंपति और राजा रानी की आंखें फटी की फटी रह गई। उन्होंने देखा कि बड़ी रानी के तुलसी क्यारे में हीरे मोती सोने चांदी लड़झड़ हो रहे थे। तब राजपुरोहित ने राजा से कहा कि हे महाराज, ये रानी के सत का प्रताप है। ये सावन मास के स्नान का इन्हें फल मिला है।
बड़ी रानी ने पूरी श्रद्धा और लगन के साथ सावन मास का स्नान और व्रत किया, यह उसी का फल इन्हें मिला है। तब राजा ही नहीं, छोटी रानी ने भी बड़ी रानी से अपनी गलती की क्षमा मांगी। फिर राजा ने पूरी नगरी में सावन मास के स्नान और व्रत की महिमा बताई। अगले बरस जब सावन का महीना आया तब बड़ी रानी के साथ राजा रानी और पुरोहित दंपति ने भी सावन मास का स्नान और व्रत किया, जिसके बाद बड़ी रानी को दो सुंदर पुत्र पैदा हुए और वे सभी इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद शिवलोक को प्राप्त हुए। करती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। सावन मास की कामिका एकादशी की कहानी। प्राचीन काल में रत्ना नगरी गांव में एक ठाकुर परिवार रहता था। उन्हीं के पड़ोस में शिवदत्त नाम का एक ब्राह्मण परिवार भी रहता था। ठाकुर बड़ा ही गुस्सैल स्वभाव का था, जबकि उसकी पत्नी बड़ी ही शांत, नरम, दयालु, धार्मिक प्रवृत्ति वाली महिला थी। एक दिन की बात है, ठाकुर का अपने पड़ोसी ब्राह्मण शिवदत्त के साथ झगड़ा हो गया। तब ठाकुर की पत्नी ने अपने पति को बहुत समझाया कि बात को यहीं खत्म कर दीजिए, यह एक ब्राह्मण है, ब्राह्मण तो देवता के तुल्य होता है, ब्राह्मण के ऊपर हाथ उठाना पाप है। लेकिन ठाकुर ने अपनी पत्नी की एक नहीं सुनी और उस ठाकुर ने क्रोध में आकर ब्राह्मण की हत्या कर दी। ऐसा देखते ही ठाकुर की पत्नी अपने पति से बोली कि आपने एक ब्राह्मण की हत्या करके बहुत बड़ा पाप किया है, आपके ऊपर ब्रह्म हत्या का पाप लगेगा, आपने बहुत बड़ा अनर्थ कर डाला, इसका पाप आप कई जन्मों तक नहीं धो पाएंगे। जब ठाकुर का गुस्सा शांत हुआ तो उसे अपनी पत्नी की बात में सच्चाई नजर आई। ठाकुर को ब्राह्मण की हत्या के बाद प्रायश्चित होने लगा, वह पछताने लगा। तब ठाकुर ने अपनी पत्नी से कहा कि मैं अब इस पाप से कैसे छूट पाऊंगा। ठाकुर की पत्नी बड़ी ही समझदार थी। उसने कहा कि इसका तो एक ही उपाय है, इसके लिए हमें प्रायश्चित करना पड़ेगा। हमें इसकी शांति के लिए बारह ब्राह्मणों को भोजन कराकर उन्हें दूध देने वाली गाय दान देनी होगी, तभी हम इस पाप से छूट पाएंगे। तब ठाकुर अपनी पत्नी की बात से सहमत हो गया। वह गांव में बारह ब्राह्मणों को जिमाने के लिए न्योता देने गया, लेकिन कोई भी ब्राह्मण इस बात के लिए राजी नहीं हुआ। सभी ब्राह्मणों ने ठाकुर से कहा कि हम आपके घर का अन्न नहीं खा सकते, क्योंकि आपको ब्रह्महत्या का दोष लगा है। आपने एक निरअपराध, एक निर्दोष ब्राह्मण की हत्या करी है। आपके घर का अन्न हमारे लिए पाप है। तब ठाकुर निराश होकर घर लौट आया और उसने अपनी पत्नी को पूरी बात बताई। तब उसकी पत्नी ने कहा कि हमें इस दोष के निवारण के लिए किसी योग्य पंडित से पूछना होगा। तब काशी से एक महान ज्योतिषीय पंडित को बुलाया गया और उन्हें पूरी सच्चाई बताई गई। तब वह पंडित बोला कि आपके ऊपर एक ब्राह्मण की हत्या का पाप लगा है, आपके घर का अन्न जल कोई भी ब्राह्मण नहीं खाएगा।
जब तक कि आप इस ब्रह्महत्या के दोष से मुक्त नहीं हो जाओगे। तब ठाकुर और ठाकुर की पत्नी ने पंडित जी से इस दोष के निवारण का उपाय पूछा। तब काशी के पंडित ने कहा कि सावन मास की कामिका एकादशी का व्रत निर्जला रहकर तुम दोनों पति पत्नी करो। पूरे विधि विधान से इस व्रत का पालन करोगे तभी तुम इस ब्रह्महत्या के दोष से मुक्त हो पाओगे और तभी कोई ब्राह्मण तुम्हारे घर का अन्न जल ग्रहण करेगा। तब ठाकुर ने अपनी पत्नी और बंधु बांधवों के साथ सावन मास की कामिका एकादशी का व्रत पूरे विधि विधान के साथ किया। उसके बाद ठाकुर ने गांव के सभी ब्राह्मणों को भोजन के लिए आमंत्रित किया। उसके बाद सभी गांव के ब्राह्मण उसके यहाँ भोजन करने के लिए आए। फिर ठाकुर ने उन सब से अपनी गलती की क्षमा मांगी और सभी ग्यारह ब्राह्मणों को दूध देने वाली गाय बछड़ा सहित दान में दी और अन्न वस्त्र रुपया दान में दिया। इस प्रकार सावन मास के कृष्ण पक्ष की कामिका एकादशी के व्रत के प्रभाव से वह ठाकुर ब्राह्मण की हत्या के दोष से मुक्त हो गया और इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद विष्णु लोक को प्राप्त हुआ। जो भी मनुष्य इस कथा को सुनता है, पढ़ता है, सुनाता है, हुक्कारा भरता है, वह अनंत कोटि गुना फल प्राप्त करता है।
आज मैं आपको तीन पनौती अमावस्या की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आप अमावस्या का व्रत करते हैं, पूजन करते हैं, तो साथ में आपको कहानी भी सुननी चाहिए। इससे व्रत और पूजा का पूरा फल मिलता है। आइए अब हम तीन पनौती अमावस्या की कहानी सुनते हैं। एक गांव में एक ननद भौजाई रहती थी। ननद शादी होकर ससुराल चली गई। वहां उसकी सास ने अपनी बहू को तीन पनौती अमावस्या का व्रत झिलवा दिया। शादी के चार पांच साल में ही उसे तीन तीन पुत्र पैदा हुए। घर में खूब बरकत होने लगी। अन्न धन के भंडार भर गए। सभी सुखी जीवन बिता रहे थे। ननद जब भी अपने तीनों पुत्रों को लेकर तीज त्योहार और वार त्योहार पर मायके जाती तो उसकी भावज उसके बच्चों को देखकर बहुत खुश हो जाती थी, क्योंकि उसे औलाद सुख नहीं मिला था। परंतु एक दिन उसकी भावज को उसकी पड़ोसन ने ताना मारा कि अरे, दूसरों के बच्चों को देखकर कब तक खुशियां मनाएगी, तेरा आंगन तो सूना पड़ा है। तेरी शादी के बाद ही तेरी ननद की शादी हुई थी, तब भी उसे तीन तीन बेटे हो गए और तेरी झोली तो अब भी खाली है। उस दिन भावज को बहुत दुख हुआ।
उसे अपनी ननद के बच्चों से चिढ़ होने लगी। उसने मन ही मन ननद के बच्चों को मारने का उपाय सोचने लगी कि मैं अपनी ननद के तीनों पुत्रों को ही मरवा दूंगी, न रहेगा बांस और न बजेगी बांसुरी। तब एक बार की बात है, तीज का त्योहार आया। तब उस दिन ननद और उसके बच्चे किसी कारण भोजन पर नहीं आ पाए। तब भावज ने अपनी ननद के बच्चों के लिए ढेर सारे खिलौने भिजवाए, जिसमें उसने छोटे छोटे सर्प बिच्छू डालकर भेज दिए। उसने मन ही मन सोचा कि जब बच्चे खिलौने से खेलेंगे तो सांप बिच्छू उन्हें काट लेंगे, जिससे उनकी मृत्यु हो जाएगी। तब उसने अपने पति से कहा कि ये खिलौने ननद बाई के बच्चों को दे आओ, वे लोग तो आए नहीं, मैंने उनके लिए ये खिलौने खरीदे थे। तब उसका पति अपनी बहन के ससुराल में गया और सभी खिलौने दे आया। तब ननद ने अपने बच्चों से कहा कि अरे बच्चों, देखो तुम्हारी मामी ने मामा के हाथ तुम्हारे लिए ढेर सारे खिलौने भिजवाए हैं। बच्चे खिलौने देखकर बहुत खुश हो गए। दूसरे दिन भावज इंतजार करने लगी कि अभी ननद के बच्चों के मरने की खबर आएगी, लेकिन पूरा दिन निकल गया, कोई नहीं आया। इस तरह दस पंद्रह दिन बीत गए। तब भावज ने अपनी ननद के बच्चों के लिए नए नए कपड़े भिजवाए और उनमें सांप बिच्छू डाल दिए और मनी मन सोचने लगी कि अब की बार जब ननद के बच्चे नए नए कपड़े पहनेंगे तो जरूर सांप बिच्छू उन्हें काट लेंगे और वे तीनों ही मर जाएंगे। भाई वापस अपने भांजों को कपड़े दे आया। बच्चे मामा से नए नए कपड़े पाकर बहुत खुश हुए और उन्होंने नए नए कपड़े पहने। दूसरे दिन भावज सोचने लगी कि आज तो जरूर ननद के बच्चों के मर जाने की खबर आएगी, लेकिन पूरा दिन बीत गया, जैसा उसने सोचा था वैसा कुछ नहीं हुआ। भावज सोच में पड़ गई कि मेरे दोनों उपाय बेकार चले गए। हो सकता है कि सांप बिच्छू रास्ते में ही निकल जाते होंगे, घर तक पहुंचते ही नहीं होंगे। फिर उसने घी व मावे के लड्डू बनाए और उनमें जहर डाल दिया और मनी मन सोचने लगी कि इस बार तो ननद के बच्चे लड्डू खाते ही मर जाएंगे। फिर से उसने अपने पति के हाथ घी और मावे के लड्डू अपने ननद के बच्चों के लिए भिजवाए। भाई वापस अपने भांजों के लिए लड्डू दे आया। बच्चे लड्डू खाए तो वे अमृत बन गए, क्योंकि ननद तीन पनौती अमावस्या का व्रत करती थी। भगवान महादेव व माता पार्वती उन बच्चों को बचा रही थी। दूसरे दिन भावज घर के चबूतरे पर आकर बैठ गई कि आज तो जरूर ननद के बच्चों के मरने की खबर आएगी। लेकिन फिर से पूरा दिन निकल गया, कोई नहीं आया। भावज के शरीर पर तो सांप लौटने लगा। उसने अपने पति से कहा कि सुनो जी, ननद बाई व उनके बच्चों से मिले बहुत दिन हो गए हैं, मुझे बच्चों की बहुत याद आ रही है। आप कल उन्हें कुछ दिनों के लिए हमारे घर ले आओ ताकि हमारा भी मन लग जाएगा। तब पति दूसरे दिन अपनी बहन व तीनों भांजों को घर ले आया। भावज अपनी ननद और उसके बच्चों को देखकर बनावटी हंसी बनाकर के बोली कि बाई जी, मुझे तो बच्चों की बहुत याद आ रही थी। तब एक दिन भावज ने एक अन्य उपाय बनाया। घर का सारा काम करने के बाद जब दोपहर में सब सो रहे थे तो भावज ने अपनी ननद से कहा कि बाई जी, आप आराम कीजिए, मैं बच्चों को लेकर तालाब तक घूम आती हूँ। तब ननद ने कहा कि ठीक है भाभी, चले जाओ। तब भावज ननद के तीनों पुत्रों को तालाब में ले जाकर ढकेल आई और घर आ जाती है। ननद ने पूछा कि भाभी, बच्चे तुम्हारे साथ ही गए थे, लेकिन तुम तो अकेली आई हो। तो भावज बोली कि बाई जी, वो बाहर खेल रहे हैं, अभी आ जाएंगे। उधर वहां तालाब के पास एक बड़ पीपल का पेड़ था जिसकी जड़ें तालाब में फैली हुई थी। भगवान महादेव व माता पार्वती के आशीर्वाद से बड़ पीपल की जड़ें तालाब में लंबी हो गई और तीनों बच्चों को उन्होंने बचा लिया। शाम होने से पहले तीनों बच्चे वापस घर आ गए। जब ननद के तीनों बच्चे सकुशल घर आ गए तो भावज अचंभित रह गई। वह मन ही मन सोचने लगी कि मैंने कितनी बार इनको मारना चाहा, लेकिन हर बार ही ये बच जाते हैं। शायद कोई देवी देवता इन बच्चों के साथ है जो उन्हें बचा रहे हैं। तब भावज अपनी ननद के पांव पकड़ लेती है और अपनी गलती की क्षमा मांगती है और अपनी ननद को पूरी सच्चाई बता देती है। तब भावज बोली कि ननद बाई जी, आप किस देवी देवता की पूजा और व्रत करते हो?
जिससे कि आपके बच्चों का बाल भी बांका नहीं होता है। तब ननद ने अपनी भाभी को तीन पनौती अमावस्या के व्रत के बारे में बताया और कहा कि भाभी, आप भी तीन पनौती अमावस्या का व्रत करो, जिसके करने से आपकी भी गोद जरूर भर जाएगी। तब भावज ने व्रत की पूरी विधि पूछी और तीन पनौती अमावस्या का व्रत किया, जिससे भावज को भी दो जुड़वा पुत्र हुए। हे महादेव जी, हे पार्वती माता, जैसे आपने ननद के तीनों बच्चों की रक्षा करी वैसे सबकी करना, कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुक्कारा भरने वाले की। इस तरह आज मैंने आपको तीन पनौती अमावस्या की व्रत कथा सुनाई। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।
सावन मास की पुत्रदा एकादशी की कहानी। अब मैं आपको सावन मास की पुत्रदा एकादशी की कहानी सुनाने जा रही हूँ। इस कथा के श्रवण मात्र से ही वाजपेयी यज्ञ का फल मिलता है। कहानी इस प्रकार है। द्वापर युग में महिष्मती नाम की नगरी में महीजीत नाम का एक राजा रहता था। वह राजा बड़ा ही ज्ञानी, दयालु, धार्मिक प्रवृत्ति का था। वह सभी तरह के व्रत उपवास करता था और गरीबों, ब्राह्मणों, योग्य पंडितों को खूब दान भी दिया करता था। वह अपनी प्रजा का पालन अपने पुत्र के समान ही करता था। लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी वह राजा महान दुखी था, क्योंकि उसे कोई औलाद प्राप्त नहीं हुई। राजा की शादी को कई बरस हो गए थे, लेकिन उन्हें औलाद सुख प्राप्त नहीं हुआ। वह सदैव चिंता में रहता था। उसे अपना राज्य सुखदायी प्रतीत नहीं होता था, क्योंकि पुत्र बिना इस लोक और परलोक दोनों में सुख नहीं मिलता। राजा ने पुत्र की प्राप्ति के लिए अनेक प्रकार के यज्ञ, हवन, दान, पुण्य, व्रत, उपवास किए, लेकिन सब बेकार। जब वह राजा वृद्ध होने लगा तो उसे और भी चिंता होने लगी। एक दिन राजा ने अपने सभी मंत्रियों, प्रजा के गणमान्य लोगों को बुलाया और कहा कि मैंने न तो अपने जीवन में कोई पाप किया, न ही मैंने किसी का दिल दुखाया और न ही मैंने अन्यायपूर्वक प्रजा से धन एकत्र किया, न मैंने कभी देवता ब्राह्मणों का धन छीना, नहीं मैंने किसी गरीब की कोई जमीन और कर लिया। मैंने प्रजा का पालन सदैव पुत्र की भांति ही किया। मैंने अपराधियों को पुत्र और बांधवों की तरह ही दंड दिया है। मैंने कभी किसी के साथ कोई लड़ाई, राग, द्वेष नहीं रखा, सबको समान माना है। इस प्रकार धर्म युक्त राज्य करने पर भी मैं महान दुख भोग रहा हूँ। मुझे एक पुत्र की भी प्राप्ति नहीं हुई। मैं बेऔलाद हूँ। मुझे ये जीवन, मेरा राज्य सब मुझे दुखदाई प्रतीत हो रहा है। इसका क्या कारण है, मेरी कुछ समझ में नहीं आता। ऐसा कहकर वह राजा दुखी हो गया और उसकी आंखों में आंसू भर आए।
जब राजा इतने दुखी हो गए तो सभी मंत्रीगण, प्रजा के गणमान्य व्यक्ति भी दुखी हो गए। उस समय सभी वहां से चले गए। फिर एक दिन उन सभी ने विचार विमर्श किया कि हमें हमारे राजा के दुख को दूर करने का उपाय सोचना होगा। तब सभी मंत्री और प्रजा के गणमान्य लोग राजा के दुख को दूर करने के लिए जगह-जगह बड़े-बड़े मुनियों, पंडितों और महात्माओं से उसका निवारण पूछने लगे। इस तरह वे सभी मुनियों और महात्माओं के आश्रमों में जाकर अपने राजा के दुख का निवारण पूछने लगे, लेकिन उन्हें कहीं इसका जवाब नहीं मिला। तब एक दिन वे लोमेश ऋषि के आश्रम में पहुंचे। तब सभी मंत्रियों ने और प्रजा के गणमान्य लोगों ने लोमेश ऋषि को प्रणाम किया। लोमेश ऋषि ने कहा कि हे महानुभावों, आपके मेरे आश्रम में आने का क्या कारण है? मैं आपके कार्य को अपनी शक्ति के अनुसार अवश्य पूरा करूंगा, क्योंकि हमारा शरीर ही परोपकार के लिए बना है, इसमें कोई संदेह नहीं है। लोमेश ऋषि के ऐसे वचन सुनकर सभी मंत्रीगण और प्रजा के गणमान्य लोग बोले कि हे महर्षि, आप हमारी समस्त बातों को जानने में ब्रह्मा से भी अधिक सफल हैं। महिष्मती नाम की पुरी में एक महीजीत नाम का धर्मात्मा राजा है। हम उनके ही मंत्री हैं और उनके ही प्रजा के लोग हैं। हमारे राजा प्रजा का पालन पुत्र के अनुसार ही करते हैं, परंतु फिर भी वे पुत्रहीन हैं और बहुत दुखी हैं। अगर हमारे राजा ही दुखी हैं तो हम कैसे सुखी हो सकते हैं? हम लोग उस राजा की प्रजा हैं। प्रजा का यह कर्तव्य है कि राजा के सुख दुख को अपना सुख दुख माने। हमको उनके पुत्रहीन होने का बहुत दुख हो रहा है। अब जब से हमने आपके दर्शन किए हैं, हमें पूर्ण विश्वास हो गया है कि हमारा कष्ट अवश्य दूर हो जाएगा। अतः अब आप हमको हमारे राजा को पुत्र प्राप्त करने का कोई उपाय बताइए। इस पर लोमेश ऋषि ने एक क्षण के लिए अपनी आंखें बंद करी और राजा के पूर्व जन्म का विचार करने लगे। वे विचार करके बोले, हे महानुभावों, यही राजा पिछले जन्म में अत्यंत निर्धन था और बुरे कर्म किया करता था। यह एक गांव से दूसरे गांव में घूमा करता था। तब एक दिन ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी के दिन यह दो दिन से भूखा था। दोपहर के समय यह एक जलाशय पर पानी पीने के लिए गया। वहां उस समय एक ब्याई हुई गाय पानी पी रही थी। इस राजा ने उस जन्म में उस प्यासी गाय को हटाकर स्वयं पानी पीने लगा। हे महानुभाव, तुम्हारा राजा उस जन्म के पाप दोष को इस जन्म में भोग रहा है। तुम्हारा राजा उस जन्म में एकादशी के दिन भूखा रहा। उसके पुण्य का प्रताप यह है कि वह इस जन्म में राजा बना, लेकिन प्यासी गाय को हटाकर खुद पानी पिया तो इस जन्म में वह पुत्र के वियोग का दुख भोग रहा है।
इस पर सभी लोग बोले कि हे महर्षि, शास्त्रों में लिखा है कि पुण्य से पाप नष्ट हो जाते हैं, इसलिए कृपा करके आप हमारे राजा के पूर्व जन्म के पाप नष्ट होने का उपाय बतलाइए, क्योंकि इस पाप के क्षय होने से शायद हमारे राजा को पुत्र रत्न की प्राप्ति हो। प्रजा के लोगों के ऐसे वचन सुनकर लोमेश ऋषि बोले कि हे महानुभाव, यदि सावन मास के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी को तुम सब लोग व्रत करो, रात्रि जागरण करो और अपने व्रत का फल राजा को प्रदान कर दो तो तुम्हारे राजा को पुत्र रत्न अवश्य प्राप्त होगा। मंत्रियों सहित समस्त प्रजा ने महर्षि लोमेश की बात को सुनकर प्रसन्नतापूर्वक उन्हें प्रणाम किया और अपने नगर में वापस आ गए। उसके बाद सावन मास के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी का व्रत पूरी प्रजा ने और पूरे मंत्रीगण ने किया और द्वादशी के दिन अपने व्रत का फल राजा को दे दिया। उस पुण्य के प्रभाव से रानी को गर्भ ठहर गया और नौ महीने बाद उसे एक सुंदर तेजस्वी पुत्र रत्न प्राप्त हुआ। इसलिए इस एकादशी का नाम पुत्रदा पड़ा है। जो मनुष्य पुत्र रत्न को प्राप्त करना चाहता हो उन्हें सावन मास के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी का व्रत विधि विधान से करना चाहिए। इस व्रत के प्रताप से इस लोक में सुख और परलोक में स्वर्ग प्राप्त होता है। आड़ी बाड़ी की कहानी। आड़ी बाड़ी सोनारी बाड़ी जिमे बैठी कान कुंवारी, कान कुंवारी काई पूजे, दशा बता की बाड़ी पूजे, दिहाड़ी बाड़ी की बाड़ी पूजे, गजानन भगवान की बाड़ी पूजे, सूरज भगवान की बाड़ी पूजे, विष्णु भगवान की बाड़ी पूजे, सत्यनारायण भगवान की बाड़ी पूजे, तुलसी माता की बाड़ी पूजे, पथवारी माता की बाड़ी पूजे, मावस एकादशी भगवान की बाड़ी पूजे, धर्मराज जी की बाड़ी पूजे, पोपा बाई की बाड़ी पूजे, राम लक्ष्मण सीता माता की बाड़ी पूजे, विश्राम भाव जी की बाड़ी पूजे, संतोषी माता की बाड़ी पूजे, तैतीस कोटि देवी देवताओं की बाड़ी पूजे। बाड़ी पूजे से काई होवे, अन्न होवे, धन होवे, लक्ष्मी होवे, लाभ होवे, रिद्धि होवे, सिद्धि होवे, साईं जी को साथ होवे, पुता को परिवार होवे, पोता होवे, दोईता होवे, दोईता के लिए खीर खांड रांधे, पोता बहू के लिए राबड़ी रांधे, खाटी लागे राबड़ी मीठी लागे फीर, चढ़ी चढ़ाई लेकी आवे, गोरी ढूंढ विनायक ढूंढना बना भांडना, सोना का ढाकना, रिमता जिमता दूध सरांध्या, बहू परोसा सासू जिमे, सासू परोसा बहू जिमे, सासू खाटलिया बहू पाटलिया, मंदरिया मंदराली बात गले टके का हार, आ बात कटे की है, अमूल्य की डाल की कवे, सरोवर की पाल की कवे, अन्न के आटे की कवे, जल के लोटे की कवे, तुलसी के क्यारे की कवे, चार भाई बहन की कवे, जो मिले तो नगर नोता, नगर न बन पावे तो बारह मण का लाडू करे, बारह मण का लाडू न बन पावे तो छह मण का लाडू करे, छह मण का लाडू न बन पावे तो डेढ़ मण का लाडू करे, डेढ़ मण का लाडू न बन पावे तो एक मण का लाडू करे, और अगर एक मण का लाडू भी न बन पावे तो बारह महीने की बात लेकर बारह सेर का लाडू करे, छह महीने की बात लेकर छह सेर का लाडू करे। बारह सेर में तीन सेर गुड़, तीन सेर घी, छह सेर आटा लेकर बारह सेर का बारह लाडू करे। एक पानी के पनिहार की एक रमता बालक ने एक गाय का ग्वाला न देवे। एक सास की, एक बेटे की, एक बहू की, एक माँ की, एक बहन की, एक भाई की, एक पुरानी औरत, एक छाना की छड़ियार, एक दशा माता के घड़े रखे, एक तुलसी के क्यारे में रखे, एक समय भोजन करे। खाओ जो कर्म को पाड़ जो धर्म को या बात कहवे। खाटी मूली छाछ दे, गलोड़ी में घी दे, तलोड़ी में तेल दे, खाजा को फड़को दे, पापड़ को तड़को दे, जड़ूलो पूत दे, सासू जी को परसन दे, बहू को जीमण दे, दोरानी जिठानी खम्मा खम्मा करे, बोल बोलनी पारोसन दे, तलिया गुणी गोबर दे, चोरनी आका हूँ आका चोरिया, थारे घर को धर्म थाने लागे, मारे घर को धर्म मने लागे। पीपल पूजो पनौती भर भर, मोतिया को थाल, दुख दर्द कम कर जो, राज पाट दीजो, उठो बहू बेटी गीलो सुको कामण गाओ, कामण की आवे हाथ, स्त्री रो कूचो मर्द रा हाथ, गल मोतिया रो हाथ, तैतीस कोटि देवी देवताओं ने नमस्कार। उठो भाई तपसी, जीमो भाई लपसी, भाई को थान भाभी को मान, थाने था की वार्ता को फल, माने माँ की कहानी कथा व्रत को फल। इस तरह सभी कहानियों के साथ में आड़ी बाड़ी की कहानी सुनने का पूरा धर्म लगता है। जब भी आप कोई सा भी व्रत करें तो उसमें आड़ी बाड़ी की कहानी जरूर सुननी चाहिए। इस तरह आज मैंने आपको सावन मास में सुनी जाने वाली प्रमुख प्रमुख कहानियाँ सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।